Hello friends and dear student, मैं अयूब खान और एक बार आप सभी का sharda sadan group of education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि फ्रेंड आपको प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था कि हिंदी मीडियम के लिए मैंने integration वाला जो टॉपिक है वो स्टार्ट किया था, तो उसमें लगभग लगभग सारे concept हो गए। इसमें लास्ट concept बच रहा हमारा properties ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल्स, मतलब निश्चित समाकलन के गुणधर्म। तो देखिए लगातार बने रहे हमारे साथ में। निश्चित समाकलन के गुणधर्म, properties ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल्स। देखिए फ्रेंड, पहली जो प्रॉपर्टी होती है इसकी, उसको P0 से डिनोट करते हैं। पहली प्रॉपर्टी ये कहती है कि लिमिट ए से बी दी जाए, एफ एक्स से डी एक्स दिया जाए, तो आप इसको यूज कर सकते हो बेटा ए से B F T D T. दूसरी प्रॉपर्टी इसको आप P1 से डिनोट कर सकते हो। P1 से डिनोट करोगे तो क्या आएगा, ध्यान दो भाई, आपके पास जैसे लिमिट दी हुई है A to B F x D x, तो जब integration नेगेटिव होगा तो लिमिट इंटरचेंज होंगी। जब integration नेगेटिव होगा तो लिमिट क्या होंगी, इंटरचेंज होंगी। थर्ड P2 है, ए टू बी आपकी लिमिट दी जाए एफ एक्स डी एक्स, तो इसको आप लिखोगे A to C F x D x plus C to B F x D x. ये मोड फंक्शन के लिए आप यूज करोगे ये लिमिट। फोर्थ आएगी आपकी P3, A to B आपकी लिमिट दी जाए तो आप इसको P3 को यूज कर सकते हो बेटा, A to B F of A plus B minus x D x. मतलब अपर लिमिट और लोअर लिमिट को आप ऐड करके माइनस एक्स कर सकते हो। इसमें क्या कर सकते हो, माइनस एक्स आप इसमें से कर सकते हो, तो ये ध्यान रखना आप। इसके बाद में P4, पांचवी जो प्रॉपर्टी है वो P4 है।
ये जीरो से ए लिमिट दी जाए, एफ एक्स डी एक्स दिया जाए, तो आप इसको लिख सकते हो बेटा जीरो से a f of a minus x d x. ये प्रॉपर्टी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका यूजेज आप काफ़ी क्वेश्चनों में करोगे। ऑब्जेक्टिव एग्जाम, एग्जाम में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं उसमें इस प्रॉपर्टी पे डिपेंडेंट क्वेश्चन आते हैं। सिक्स प्रॉपर्टी जो है ये आपके पास है भाई पी फाइव। पी फाइव क्या कहती है, ध्यान दीजिए, आपकी लिमिट जीरो से टू ए दी, दी जाए तो आप उसको लिख सकते हो जीरो से a f x d x plus zero से two a f of two a minus x है भाई। जैसे ये सेकेंड जो लिमिट आपकी ये दी जाए तो उसके लिए आप यूज करोगे जीरो से ए ही है इसमें लिमिट, जीरो से ए फिर टू ए माइनस एक्स कर देंगे यहाँ से। फिर इसी टाइप से दूसरी है पी सिक्स है, लिमिट जीरो से टू ए दी जाए और फंक्शन आपका एफ एक्स डी एक्स, तो आप इसको दो टाइप से तोड़ सकते हो, टू इंटू जीरो से a f x d x यदि f of two a minus x equal to f x हो, और जीरो वैल्यू होगा कब, यदि f of two a minus x two a minus x equal to minus f x हो। ये concept है, ये आपकी प्रॉपर्टी नंबर सिक्स हो गई, ठीक है ना। और प्रॉपर्टी नंबर पी सिक्स है, प्रॉपर्टी नंबर जो पी सेवन है, जिसको आठवीं प्रॉपर्टी भी कहते हैं, इसको पी सेवन से डिनोट करते हैं। ये क्या है, जैसे मान लीजिए आप यहाँ से पी सेवन, ये देखिए जब आपके पास लिमिट नेगेटिव से पॉजिटिव दी जाए, इसको भी आप टू टाइप के फंक्शन में डिनोट कर सकते हो। तो क्या आएगा भाई, ध्यान दीजिए, two into zero to a f x d x यदि f of minus x equal to f x मतलब समफलन हो, और जीरो कब आएगा, यदि एफ ऑफ माइनस एक्स आपने रखा, माइनस का एफ एक्स आया मतलब विषम फलन आया।
तो ये properties हैं dear friend and dear student, जो आपकी सात properties हैं इनको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। इनकी विदाउट हेल्प से आप जो एक भी क्वेश्चन सोल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो ये आप नोट करवा दी मैंने आप लोगों को, नोट कर लीजिए एक बार आप, ठीक है ना। अब देखिए इसके क्वेश्चन सोल्व करेंगे हम। तो क्वेश्चन में देखिए मैं आपको सबसे पहले एक क्वेश्चन का प्रूव करवा देता हूं। जैसे आपके पास एक, एक इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, से एग्जाम्पल नंबर देखिए आप स्टूडेंट, एग्जाम्पल नंबर 37, एग्जाम्पल नंबर क्या है 37। आपको एग्जाम में दे दे प्रूव दैट, एग्जाम में दे दे prove that limit 0 to pi by 2 log sin x dx equal to minus pi by two log two दे दे, या आपको दे दे pi by two log one by two. ये आपको प्रूव करना हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखना। तो इसका आप प्रूव कैसे करोगे ध्यान देना, इसका हम प्रूफ कैसे करेंगे ध्यान दो। सबसे पहले जो आपको दिया हुआ उसको लेट कर लेना, let I is equal to integration zero to pi by two इसका लिमिट है और log sin x dx है। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे देना। आप यहां यूज करोगे P4, P4 जो प्रॉपर्टी थी वो आप यहां यूज करोगे। तो P4 प्रॉपर्टी क्या है भाई, I is equal to zero to pi by two log sin pi by two minus x और integration is equal to zero to pi by two log cos x dx। ये इक्वेशन नंबर सेकंड दे दिया आपने। आप लिखोगे from equation first plus second, तो I plus I is equal to क्या आएगा zero to pi by two इसका limit log sin x dx, फिर plus zero to pi by two log cos x dx। Two I is equal to, आप दोनों integration की लिमिट जो है सेम है, तो एक फंक्शन में आप लिख सकते हो इसे log sin x plus log cos x dx।
इसके बाद में ध्यान दीजिए, log m plus log n का रूल अप्लाई करो, log sine x into cos x होता है। इसके बाद में क्या करोगे आप, ध्यान दो, two I is equal to limit zero से पाई बाई टू। अब आपको क्या करना है, इसको टू से डिवाइड कर देना और टू से मल्टीप्लाई कर देना। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं भाई। ऐसा लिखने के बाद में वापस लॉग का रूल अप्लाई कर देना, जीरो से पाई बाई टू, तो लॉग का रूल अप्लाई करो। ऊपर वाले को क्या लिखो, एक बार ऐसे लिख देना log sine two x by two by two sine A into cos क्या होता है, साइन टू ए होता है। तो टू आई इक्वल टू क्या आएगा, zero to pi by two limit log, अलग अलग कर लो इसको, log sine two x minus log two d x. अब इसको आगे हल करो आप अलग अलग करके, तो two I is equal to क्या आएगा, जीरो से pi by two log sine two x, और यहां से क्या आएगा, minus zero to pi by two limit log two d x. अब यहां से आपको क्या मानना है, इसको आप मान लेना I one और इसको आप मान लेना आई टू, इसको आप दे देना इक्वेशन नंबर टू थ्री दे देना। क्लियर है? यहां इसके बाद में आप ध्यान देना क्या करोगे, I one को सोल्व करना। I one equal to क्या था आपके पास, zero to pi by two log sine two x d x. ले लिया बेटा। आप इसको जो है टू एक्स को आप यहां से जैसे मान लीजिए टू एक्स जो है इसको लेट कर लेना, इसको लेट करोगे टू एक्स को, यहां प्रतिस्थापन करोगे, क्या करोगे भाई आप, प्रतिस्थापन करेंगे, क्या करोगे इसका प्रतिस्थापन करेंगे, ठीक है ना। यहां मान लेना, माना two x equal to t on differentiations, क्या आएगा two d x equal to d t और d x equal to one by two. अब लिमिट भी चेंज करते हैं इनकी अपन, x equal to zero पर t इक्वल टू भी जीरो आएगा, x equal to pi by two पर क्या आएगा भाई, पाई बाई टू पर t इक्वल टू क्या आएगा बताओ। ये हमने लिमिट भी चेंज कर ली, तो हमारे पास क्या है, ध्यान दो यहाँ पर, अब आई वन इक्वल टू क्या है बताओ, लिमिट जीरो से पाई, ये वन बाई टू बाहर रह गया और यहाँ क्या आ गया भाई, लॉग साइन टी और डी टी आ गया। ठीक है, ये हमारे पास आया। इसके बाद में आप दूसरा जो आपके पास था I two, I two is equal to क्या था भाई, जीरो से पाई बाई टू और लॉग टू और डी एक्स था, ये कॉन्स्टेंट बाहर रहेगा और ये जीरो से पाई बाई टू, यहाँ कितना आएगा भाई, हाँ तो लॉग टू डी एक्स का integration एक्स होता है zero to pi by two, तो क्या आएगा भाई, log two pi by two minus zero, हल कर लो पाई बाई टू लॉग टू, यहां तक कोई दिक्कत है क्या बोलो, ये हमने यहां तक लिख दिया इसको। अब यहां आपने इसको ऐसा लिख दिया तो ध्यान दीजिए आप इसके बाद में क्या करोगे। अब यहां तक करने के बाद आपके पास जो आया concept वो आप इसमें एज इट लिख दोगे। कहां लिखोगे, जो आपके पास टू आई वाला concept दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था, टू आई का जो concept आपको दिया हुआ था वहां आप ये चीजें लिख दोगे। क्या लिखोगे भाई, वहां आप ये चीजें लिखोगे, ठीक है ना। तो वहां आप ये लिखोगे, ध्यान दो बेटा, इसको दे देना कितना नंबर, चार नंबर, और इसको पांच नंबर। अब ध्यान देना यहां पर, फ्रॉम इक्वेशन थ्री फोर एंड फाइव क्या आएगा बेटा, टू आई इक्वल टू, ध्यान दो क्या है हमारे पास, ध्यान दीजिए बेटा, क्या लिखा भाई, वन बाई टू जीरो से pi log sine t d t.
और फिर प्लस आप लिखोगे भाई, ध्यान दो भाई, ए, माइनस, माइनस ही था ना, पाई बाय टू लॉग टू। अब यहां पर आप ध्यान दो, यहां पर आप मान लेना भाई साइन, आप यहां पर जो पी सिक्स जो है वो यूज करो, यहां पर using P six. P six क्या कहता है बेटा, sine pi minus t is equal to क्या होगा, साइन टी होगा। मतलब आपको मैंने लिखा था f of two a minus x बराबर क्या होगा, एफ एक्स आए। तो इसको तोड़ते कैसे हैं, इसको तोड़ते कैसे भाई, one by two into two, zero to pi by two और log sine t d t minus pi by two log two. कहां पर भाई, भाई देखो उसमें क्या था, जीरो से टू ए लिमिट होती थी, एफ एक्स डी एक्स होता था, तो अपन क्या लेते थे भाई, टू इंटू जीरो से ए लेते थे जब f of two a minus x बराबर एफ एक्स होता था, समझ रहे हो ना, पी सिक्स का मतलब यही तो था। और जीरो कब होता था, जब टू ए माइनस एक्स बराबर माइनस एफ एक्स होता। तो भाई जीरो से पाई थी तो अपन क्या लिखेंगे भाई, two into zero two, pi का क्या लेते हैं भाई, टू ए होता था, टू ए का ए लिखते थे वहां पर, तो यहाँ पाई है तो पाई का हाफ होगा, क्या होगा, पाई बाई टू, और टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा। ये टू से टू कैंसिल हो गया भाई यहाँ पर, और ये क्या आ गया, जीरो से pi by two log sine t और डी टी और माइनस का पाई बाय टू लॉग टू। अब यहां पर ध्यान देना बेटा, इधर टू आई चल रहा है, अब आप यहां लिखोगे यूजिंग, हाँ भाई, अब यहां आप यूज करो कौन सा भाई, P one, P zero. P zero क्या थी, जब लिमिट जीरो से ए से बी दिया जाए, एफ एक्स डी एक्स दिया जाए, तो ए से B F T D T लिख सकते हैं अपन। तो इसको क्या लिखोगे, जीरो से pi by two log sine x और डी एक्स माइनस का पाई बाय टू लॉग टू लिख दिया। अब ये किसके बराबर आ गया, तो टू आई बराबर I minus pi by two log two. इसके बाद में ये इधर आ जाएगा टू आई माइनस का आई बराबर माइनस का pi by two log two. तो आई बराबर क्या आ जाएगा बेटा, माइनस का pi by two log two. यहाँ आप आई बराबर लिख सकते हो क्या भाई, पाई बाय टू लॉग, हाँ भाई टू की पावर माइनस वन।
लॉग में पावर माइनस में जाती है ना, गुणा वाली संख्या माइनस में जाती है, तो pi by two log one by two. तो आप लिख सकते हो so integration of zero to pi by two log sine x d x equal to minus pi by two log two. या आप लिख सकते हो बेटा pi by two log one by two. ये आपको प्रूव करना था, हेंस प्रूव। समझ गए भाई? ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन इसी टाइप से करना है और एग्जाम में काफी टाइम पूछा गया है, तो संभावना बनती इसकी आप नोट कर लीजिए, ठीक है ना, नोट कर लें बेटा इसे। थर्टी थ्री में आपको सॉल्यूशन प्रूव करवाए, मान लो प्रूव that आपको लिमिट दी जाए जीरो से पाई, क्या दी जाए भाई लिमिट आपको? जीरो से पाई लिमिट दी जाए, x sine x upon one plus cos square x, x sine x upon one plus cos square x d x is equal to आपको प्रूव करना है क्या, पाई स्क्वायर बाई फोर, ये प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है? पाई स्क्वायर बाई फोर, ये प्रूव करना है आपको। तो देखिए स्टूडेंट, आप यहां इसको किस टाइप से करोगे ध्यान देना। सॉल्यूशन में आप इसको जो है लेट कर लेना, लेट आई के इक्वल टू मान लेना किसको भाई, जीरो से पाई लिमिट दिया हुआ है और एक्स साइन एक्स अपॉन में one plus cos square x d x, इसको एक नंबर दे देना। कितना नंबर दे दिया? इक्वेशन नंबर वन। आप यहां पी फोर यूज करना, यूजिंग पी फोर। आप यहां पी फोर यूज करोगे तो क्या आएगा, ध्यान दो बेटा, जीरो से pi, pi minus x sine pi minus x upon one plus cos square pi minus x. कर लिया भाई यहां तक। इसको आप हल करो, integration जीरो से पाई पाई माइनस एक्स ऐसे कैसे। अब भाई साइन सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, पॉजिटिव, ये साइन एक्स ही रहेगा, अपॉन में वन, यहां क्या आ जाएगा बताओ भाई, वन प्लस, बताओ change no change, no change होगा तो कोस एक्स रहेगा, लेकिन सेकंड में नेगेटिव, सेकंड में क्या रहेगा भाई ये भाई साइन पाई और साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं सेकंड में, बाकी सारे नेगेटिव, तो ये नेगेटिव रहेगा।
और यहां ध्यान दो, अब इसको सोल्व कर लो, integration zero to pi pi minus x sine x upon one plus cos square x और डी एक्स। क्लियर है? अब इसको लिख दीजिए integration is equal to, अरे भाई कोस 180 माइनस थीटा क्या होता है, माइनस कोस थीटा ही तो होता है, और स्क्वायर में पॉजिटिव हो गया फिर ये, फिर आप इसे लिख दीजिए जीरो से पाई, अब अंदर मल्टीप्लाई कर दो, पाई साइन एक्स और माइनस का एक्स साइन एक्स और डी एक्स अपॉन में क्या रहेगा भाई, one plus cos square x. यहां तक किसी को डाउट है क्या? अब दो आपके पास फंक्शन आ गए, दोनों को अलग अलग कर लो, पाई साइन एक्स और बटे में one plus cos square x minus x sine x upon में one plus cos square x और डी एक्स। दोनों को अलग अलग कर लीजिए, जीरो से pi pi sine x upon में one plus cos square x d x और माइनस का जीरो से पाई एक्स साइन एक्स बटे में one plus cos square x d x. अब यहां पर ध्यान दो, इसकी जगह क्या आ गया आई, यहां से पाई कॉमन, जीरो से पाई लिमिट है sine x d x upon में one plus cos square x है और माइनस का आई, यहां लिख देना फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है भाई, यहां तक। अब ये आई इस साइड में आ जाएगा तो क्या आएगा, I plus I is equal to pi zero से pi sine x d x upon में one plus cos square x. ये क्या आ गया भाई, टू आई आ गया, इज इक्वल टू क्या आ गया, पाई जीरो से pi sine x d x upon में one plus cos square x. यहां तक कोई डाउट है क्या, बोलो। अब इसके बाद में ध्यान देना बेटा, I इक्वल टू क्या आएगा, पाई बाई टू जीरो से पाई लिमिट इसका और साइन एक्स डी एक्स बटे में one plus cos square x. अब क्या करना है, यहाँ पर मान लेना, प्रतिस्थापन करो इसका, माना कोस एक्स बराबर टी मान लेना, क्या मानोगे, कोस एक्स बराबर टी ऑन डिफरेंशिएशंस। हाँ भाई, इसका अवकलन करोगे तो क्या आएगा बताओ, माइनस का साइन एक्स डी एक्स बराबर डी टी। अब आप यहाँ से साइन एक्स डी एक्स बराबर माइनस का डी टी ये पुट कर देना, लेकिन लिमिट भी चेंज होगी भाई यहाँ पर। आप x इक्वल टू जीरो पर t इक्वल टू क्या आएगा one, x equal to pi पर t इक्वल टू क्या आएगा भाई माइनस वन, ये आएगा भाई। भाई आपने पाई रखा, कोस पाई का मान माइनस वन होता है, तो रख दीजिए आप। Now integration is equal to pi by two, limit क्या है भैया इसकी वन से माइनस वन आई, नेगेटिव का साइन आ गया, और ऊपर क्या आ गया डी टी अपॉन में वन प्लस का टी स्क्वायर। ठीक है भाई, कोई दिक्कत बोलो भाई यहाँ तक है, यहाँ किसी को दिक्कत है? अब आप लिमिट अप्लाई कर दो, ये मानक समाकलन आ गया। हाँ भाई नेगेटिव का साइन खत्म करें तो limit interchange, pi by two minus one से one d t upon one plus का टी स्क्वायर, यहाँ आप लिख देना बाई कौन सी प्रॉपर्टी है भाई, लिमिट इंटरचेंज करते हैं तो प्रॉपर्टी टू ही तो है पी वन। ठीक है, फिर आपके पास आ गया integration पाई बाई टू, हाँ भाई इसका क्या आता है टेन इनवर्स टी, और लिमिट माइनस वन से वन। अब लिमिट अप्लाई कर दो आप इस पे, अब क्या करोगे लिमिट अप्लाई कर दो, I इक्वल टू क्या आएगा बेटा pi by two tan inverse क्या लिखे भाई वन और माइनस का टेन इनवर्स माइनस वन। ठीक है भाई यहां तक pi by two tan inverse क्या आएगा भाई टेन पाई बाई फोर। ठीक है, और यहां पर क्या आया बताओ, माइनस तो पहले बाहर ले लो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टेन इनवर्स वन हो गया, और इसका भी आ, वही आ जाएगा, और integration is equal to क्या आ जाएगा पाई बाई टू, यहां से कैंसिल पाई बाई फोर आ जाएगा, plus tan inverse tan pi by four, integration is equal to क्या आएगा pi by two pi by four plus pi by four. कितना है भाई बताओ, हैं भाई पाई बाई फोर और पाई बाई फोर कितना होता है ये बताओ पहले। तो integration is equal to क्या आएगा पाई स्क्वायर बाई फोर। यही आपको प्रूव करना था।
हैंड्स प्रूव नहीं होता, वो हैंड्स प्रूव होता है। नोट कर लीजिए इसको। क्वेश्चन नंबर एट है, इसको आप मान लेना, माना i is equal to zero to pi by four इसका लिमिट है, log one plus tan x d x है, यही दिया हुआ ना बेटा। आप यहां पी फोर यूज करना, using P four, P four use करो क्या आएगा, जीरो से pi by four log one plus tan pi by four minus x d x लिख दिया। अब इसको आप सोल्व करोगे आगे तो क्या लिखोगे, ध्यान दो बेटा, zero to pi by four limit है log one plus tan A minus B का फॉर्मूला पड़ा हुआ है, वो लिखो इस फॉर्मूले को, tan pi by four minus tan x upon में one plus tan pi by four into tan x. पढ़ा हुआ है क्या ग्यारहवीं क्लास में टेन ए माइनस बी का? तो इस फॉर्मूले से अपन ने इसको यूं शो कर दिया, आप जीरो से pi by four log one plus लिख दीजिए भाई, टेन पाई बाई फोर का वैल्यू कितना होता है one, one minus tan x upon में वन प्लस टेन एक्स और ये डी एक्स चल रहा है। फिर जीरो से पाई बाई फोर इसका लिमिट है, लॉग एलसीएम टेक करो यहां से one plus tan x one plus tan x plus one minus tan x, tan x to tan x cancel हो जाएगा। इसके बाद में क्या है हमारे पास, zero to pi by four log two upon one plus tan x. अब ध्यान दो यहां पर जो आपने आई माना था शुरू में उसको इक्वेशन नंबर वन दे देना, ठीक है ना। अब वापस लॉग का रूल अप्लाई कर दो यहां पर आप, लॉग एम अपॉन एन का रूल क्या होता है, zero to pi by four, ठीक है, और log two minus log one plus tan x, दोनों की लिमिट सेम है तो अलग अलग कर लो, zero to pi by four log two d x minus zero to pi by four log one plus tan x अब इसके बराबर क्या आएगा, ये आ गया हमारे पास क्या आई। आप लिख देना I इक्वल टू जीरो से pi by four, log two constant बाहर रहेगा, माइनस का आई। यहां लिख देना आप समीकरण नंबर एक से, ठीक है बेटा। ये आई इधर आ जाएगा तो आई प्लस आई रहेगा, और ये लॉग टू जीरो से आपकी लिमिट थी यहाँ पर जीरो से पाई बाय फोर और डी एक्स। अब आई और आई को आप जोड़ दो तो क्या आएगा बेटा, two I is equal to log two, इसका integration होगा लिमिट जीरो से पाई बाई, तो two I is equal to क्या आएगा, log two pi by four minus zero. Solve करो इसे, two I is equal to pi by four log two, ये डिवाइड में आएगा तो I is equal to क्या आ जाएगा, pi by eight log two, ये इसका सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका इसका सॉल्यूशन है, ये भी इंपॉर्टेंट अपने आप में, नोट कीजिए इसको।